हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस वीडियो में हम सामान्य विज्ञान के जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, दस प्रश्नों पर व्याख्या सहित चर्चा करेंगे। बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। सबसे पहला प्रश्न है, पायरोमीटर निम्नांकित के नापने के लिए प्रयोग किया जाता है। जो पायरोमीटर है वो वायुदाब, आर्द्रता, उच्च तापमान या भूकंप को नापने के लिए, किसको नापने के लिए प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर जो होता है वो हाई टेम्परेचर को नापने के लिए, इसका विकल्प संख्या तीन हो जाएगा। व्याख्या इसकी क्या है? उच्च तापमापी जो है या पायरोमीटर है वो 800 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 4000 डिग्री सेल्सियस तक तापमान को इससे मापा जा सकता है। इसमें होता क्या है कि इसमें किसी गर्म वस्तु के संपर्क में थर्मामीटर जो होता है, पायरोमीटर जो होता है, ये इसको किसी वस्तु के संपर्क में नहीं रखना पड़ता, बल्कि इस पर जैसे दूर से नापा जा सकता है। ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जैसे उच्च ताप वाली जो वस्तुएं होती हैं उससे ऊर्जा उत्सर्जित जो विकिरण होता है, मात्रा दूसरे परम ताप के चतुर्थ घात अनुपाती होती है। तो ये इस रेडिएशन के सिद्धांत पर आधारित है और इसे संपर्क में नहीं लाना पड़ता जिस वस्तु का हम टेम्परेचर नाप रहे हैं। निम्नांकित ऊर्जा रूपांतरों में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है? प्रकाश से रासायनिक, इसमें परिवर्तन क्या होता है? प्रकाश से रासायनिक ऊर्जा, प्रकाश से ताप ऊर्जा, ताप से जैव रासायनिक ऊर्जा या ऊष्मा से गतिज ऊर्जा। तो प्रकाश संश्लेषण जो फोटोसिंथेसिस होता है उसमें प्रकाश ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन होता है, जो भोजन के रूप में, कार्बोहाइड्रेट के रूप में जो बनता है प्रकाश ऊर्जा से ही बनता है। तो विकल्प संख्या एक सही हो जाएगा। हरे पौधों द्वारा संपादित की जाने वाली प्रक्रिया जो है प्रकाश संश्लेषण भोजन निर्माण की क्रिया है और इसे प्राप्त होने वाले सूर्य प्रकाश या रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। प्रश्न संख्या तीन है, कच्ची चीनी को रंग विहीन करने हेतु चारकोल प्रयोग किया जाता है, तो वो कौन सा चारकोल होता है? लकड़ी का चारकोल होता है या चीनी का चारकोल होता है, एनिमल का चारकोल होता है या नारियल का चारकोल? तो ये एनिमल चारकोल इसमें इस्तेमाल किया जाता है चीनी को रंग विहीन करने के लिए। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किससे टेप रिकॉर्डर के लेप, टेप रिकॉर्डर जो है किससे टेप लेपित रहता है? टेप रिकॉर्डर जो होता है फेरोमैग्नेटिक चूर्ण या नीलत होता है या जिंक ऑक्साइड या क्या है पारा। तो जो फेरोमैग्नेटिक चूर्ण होता है जिसमें आयरन और मैग्नेट आयरन से बना होता है ये, तो ये फेरोमैग्नेटिक चूर्ण से होता है। इसमें क्या होता है, लोहे के छोटे छोटे कण होते हैं, इसका लेप लगा हुआ था टेप। मलेरिया तथा डेंगू में निम्नांकित में से क्या उभयनिष्ठ नहीं है? ज्वर होता है दोनों में होता है, मच्छर की काट भी दोनों में होती है, मानव प्रजाति है, मच्छर की प्रजाति भिन्न है। तो इसका कौन सा विकल्प हो जाएगा सही? चौथा वाला।
वो डेंगू जो होता है वो अलग अलग प्रजातियों, मलेरिया डेंगू से मलेरिया जो होता है मादा एनाफिलीज के काटने से होता है और डेंगू एडीज की प्रजाति के मादा मच्छरों के काटने से होता है। बेतार के तार का संपर्क पृथ्वी के धरातल को परावर्तित किया जाता है कैसे, कहाँ से होता है ये? जो हमारी वायुमंडल की परतें हैं, ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर या एक्सोस्फीयर, तो इसमें होगा हमारा आयनोस्फीयर, विकल्प संख्या तीन। वायुमंडल का सबसे निचला भाग जो ट्रोपोस्फीयर होता है उसके निचले भाग जो होता है उसी को हम आयन मंडल के रूप में जानते हैं। ये संस्तर 80 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर तक की ऊंचाई के मध्य स्थित होता है। आश्चर्यजनक विद्युतीय एवं चुंबकीय घटनाओं का घटित होना इसकी मुख्य विशेषता है और पृथ्वी से प्रेषित रेडियो तरंगें जो होती हैं वो इसी मंडल से परावर्तित होती हैं, वापस परावर्तित होकर वापस आती हैं। इसी के कारण पृथ्वी पर रेडियो प्रसारण संभव है। इस मंडल के अभाव में रेडियो तरंगें अंतरिक्ष में विलीन हो जाती हैं। सूची एक को सूची दो से मिलान करिए। इसमें क्या मिलान करना है? जो मलेरिया होता है वो किस पे करेगा? रक्त कोशिकाओं पे। फाइलेरिया जो करेगा लसिका ग्रंथि पे। एंसेफ्लाइटिस मस्तिष्क पे, सॉरी ल्यूकोमिया करेगा रक्त कोशिकाओं पे। तो ये इसमें हो जाएगा हमारा मलेरिया जो है वो रक्त कोशिकाओं पे करेगा, फाइलेरिया लसिका ग्रंथि पे, एंसेफ्लाइटिस जो मस्तिष्क करेगा और ल्यूकोमिया जो होता है बोन मैरो पे प्रभावित करता है। ल्यूकोमिया बोन मैरो प्रभावित करता है, तो ल्यूकोमिया को हम मिला देंगे बोन मैरो से। उसके बाद मलेरिया जो होगा रक्त कोशिकाएं, फाइलेरिया जो हो जाएगा वो लसिका ग्रंथि, एंसेफ्लाइटिस जो हो जाएगा मस्तिष्क, दिमागी बुखार जो होता है। अगला है प्रश्न संख्या आठ, वाटर जेट तकनीक का उपयोग किया जाता है कहाँ? सिंचाई में, खदानों के वेदन में, अग्निशमन में या भीड़ नियंत्रण में। तो वाटर जेट जो होता है उसका यूज हम अग्निशमन में, जो आग बुझाने की प्रक्रिया होती है उसमें हम करते हैं। प्रश्न संख्या नौ है, कार के इंजन में नॉकिंग से बचने के लिए निम्नलिखित में से कौन प्रयोग में लाया जाता है? तो नॉकिंग से बचने के लिए हमें टेट्रा लेड टेट्राएथिल जे ये होता है, लेड टेट्राएथिल का यूज हम करते हैं, पेट्रोल में ये मिलाया जाता है। क्या होता है, कुछ ईंधन ऐसे होते हैं उसमें क्या होता है कि जिनका वायु मिश्रण इंजनों के सिलेंडर में ज्वलन के ज्वलन समय से पहले हो जाता है, जिससे ऊष्मा पूर्णतः कार्य में परिवर्तित नहीं हो जाती और वो धात्विक ध्वनि में नष्ट हो जाती है, धात्विक ध्वनि उत्पन्न होती है। तो इसी धात्विक ध्वनि को हम क्या कहते हैं, अपस्फोटन या नॉकिंग कहते हैं। ऐसे ईंधन जिनका अपस्फोटन दर जो होती है वो अधिक होती है, उपयोग के लिए उचित नहीं माने मान, माने जाते। तो उनकी नॉक अप, अपस्फोटन दर जो है उसको कम करने के लिए उसमें ऐसे यौगिक मिलाए जाते हैं जिससे उनका अपस्फोटन जो है कम हो जाए। तो उन्हीं यौगिकों में हमारा टेट्रा था लेड जो है, लेड टेट्रा एथिल जो है या टेट्रा एथिल लेड जो बोलते हैं इसको, ये जो है उसमें से एक है जिससे उसकी अपस्फोटन दर जो है वो कम हो जाती है। विटामिन ई का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? उसका जो नाम है, केमिकल नाम जो होगा उसको हम क्या कहेंगे? ये होता है टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल। कैल्सीफेरॉल जो है विटामिन डी का है, विटामिन डी का, थायमीन है बी वन का और एस्कॉर्बिक एसिड है विटामिन सी का। तो ये हो जाएगा कैल्सीफेरॉल नहीं हो जाएगा, विकल्प संख्या दो हो जाएगा इसका। विटामिन ई का होता है टोकोफेरॉल।